हाँ जी दोस्तों, तो कैसे हो आप सभी। सो प्यारे बच्चों, जैसा कि सभी बच्चे हार्ड वर्क तो कर लेते हैं बट स्मार्ट वर्क बहुत कम ही बच्चे करते हैं। तो ये वीडियो में मैं आपको एक स्मार्ट वर्क का तरीका तो नहीं बट एक ऐसा चीज़ प्रोवाइड करने जा रहा हूँ जिससे आपको कम पढ़ना पड़ेगा ना, आपके मार्क्स काफ़ी ज़्यादा अच्छे आएंगे, यानी कि स्मार्ट वे में आपको मेहनत करना समझ आ जाएगा। तो जैसा कि क्लास टेंथ का साइंस का 2024 का एग्जाम को एक्स वाई जेड में, आ, जेड में होने जा रहा है, वो डेट अभी हमें पता चलेगा कुछ महीना के बाद। तो यहाँ पर प्यारे बच्चों आपको पता होगा कि क्लास टेंथ साइंस का पेपर 80 मार्क्स का होने जा रहा है, जिसमें सेक्शन ए के अंदर टोटल 20 एमसीक्यूज रहेंगे, जिसमें असर्शन एंड रीजनिंग क्वेश्चन भी रहेगा वन वन मार्क्स का। सेक्शन बी में आपका 2 मार्क्स वाले 6 क्वेश्चन, सेक्शन सी में 3 मार्क्स वाले 7 क्वेश्चन, सेक्शन डी में 5 मार्क्स वाले 3 क्वेश्चन एंड सेक्शन ई के अंदर केस स्टडी क्वेश्चन रहेगा टोटल 3 और 4 मार्क्स ईच वाले। ओके, तो टोटल 80 मार्क्स का वेटेज होता है। तो इस वीडियो में मैं आपको BLUEPRINT या फिर Chapterwise, अ, Weightage प्रोवाइड करने जा रहा हूं, या फिर चैप्टर वाइज मार्किंग स्कीम, जहां से आपको पता चलेगा कि कौन से चैप्टर से कितने मार्क्स वाले क्वेश्चन कितने सारे पूछे जाएंगे, सो that जो आपका हाई वेटेज वाला, अ, चैप्टर होगा उसको आप लोग ज्यादा फोकस करें। क्या बात क्लियर है? Very good. सो प्यारे बच्चों, सीधा मैं लेके चलता हूं आपका जो पहला चैप्टर है केमिकल रिएक्शन, उसमें से टोटल 6 मार्क्स का क्वेश्चन आने वाला है। बाकी 1 मार्क्स वाले कितने हैं, 2 मार्क्स वाले कितने, 3 मार्क्स वाले कितने, वो आप देख सकते हैं। Okay, acid bases and salt से 3 मार्क्स का वेटेज है, मेटल्स एंड नॉन मेटल से आप देख रहे हैं 10 मार्क्स का वेटेज रखा गया है। तो डेफिनेटली इसको आपको प्रायोरिटी देना पड़ेगा, थोड़ा लंबा भी चैप्टर है, I know. Carbon and its compound से 6 मार्क्स का weightage, periodic classification easy chapter है बट डिलीट कर दिया गया, कोई क्वेश्चन नहीं आएगा। लाइफ प्रोसेसेस बड़ा चैप्टर है, 9 मार्क्स का वेटेज है। कोऑर्डिनेशन से आपका 3 marks, how do organism reproduce यानी कि रिप्रोडक्शन से 6 मार्क्स का, हेरिडिटी एंड एवोल्यूशन से 7 मार्क्स, लाइट से आपका स-, आ, एक मिनट, आ, जो हेरिडिटी एंड एवोल्यूशन उससे 7 मार्क्स का, लाइट से 10 मार्क्स का क्वेश्चन आएगा। ह्यूमन आई से ज़्यादा वेटेज नहीं दिया गया, इलेक्ट्रिसिटी से 7 मार्क्स का, मैग्नेटिक इफेक्ट से 6 मार्क्स का, सोर्सेस ऑफ एनर्जी से कोई क्वेश्चन नहीं आएगा, आवर इन्वायरमेंट से 5 मार्क्स का। ओके प्यारे बच्चों, तो देखिए ये आपका एक रफली वेटेज है, ध्यान रखिएगा यही वेटेज को आ, आ, बेस बनाकर ही आपका फाइनल पेपर बनाया जाएगा। बट एक चीज मैं आपको बता दूं कि लाइक पेपर लीक ना हो जाए उसके कारण सीबीएसई आप क्या करता है कि पूरे इंडिया के अंदर टोटल 15 टू 16 सेट्स के अंदर पेपर को डिजाइन करता है। तो दिमाग में रखिएगा कि जो मैंने आपको वेटेज बताया वो दो चैप्टर के बीच में प्लस माइनस 1 फ्लक्चुएट कर सकता है, बट बेस आपको इसी को बना के चलना है एंड यही मान के आपको चलना है। ओके, बात क्लियर है, वेरी गुड। सो दोस्तों यही था हमारा आज का वीडियो। वीडियो मैं छोटा ही रखता हूँ, इसका pdf अगर आपको चाहिए तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने लिंक दे दिया है, वहां से जाके डाउनलोड कर लीजिए और हमारे एफर्ट के लिए Subscribe कर दीजिए एंड वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा।